Hello guys, welcome to my YouTube channel technical Uttar Pradesh. So guys, अगर आप भी यूज़ करते हो realme narzo 20 का फ़ोन तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एंड हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ आप अपने realme narzo 20 के फ़ोन में किसी भी ऐप को हाइड कैसे करेंगे। तो गाइस, आपके फ़ोन का कोई भी एप्लीकेशन हो, कोई भी ऐप हो, आप उनको बहुत ही आसानी से हाइड कर सकते हैं। तो गाइस, इसके लिए आपको प्ले स्टोर से किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं, किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं, आप अपने सेटिंग से ही किसी भी एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हैं बड़े आसानी से। तो गाइस, वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। वीडियो के आगे में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं आप लोग कैसे अपने realme narzo 20 के फ़ोन में किसी भी ऐप को हाइड करेंगे। एंड गाइस, वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमें जो यूट्यूब पे पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो एंड अगर आपको वीडियो यूजफुल लगता है तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हो। तो फाइनली गाइस, बिना देर के हुए चलिए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं।
तो गाइस आप लोग देख सकते हैं हम लोग आ चुके हैं अपने realme narzo 20 के मोबाइल स्क्रीन पे। अब मैं यहाँ पे कुछ एप्लीकेशन को आपके सामने जो हाइड करके दिखाने वाला हूँ। यहाँ पे जो डायलर है हम जिससे फ़ोन लगाते हैं, तो मैं इसमें हाइड करके दिखाऊंगा। ओके गाइस, तो इसके लिए सबसे पहले हमें जो अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे सेटिंग का आइकन दिख रहा है, मैं इस पर सिंपल क्लिक करता हूँ, स्क्रॉल डाउन करता हूँ। यहाँ पर आपको मिलता है सिक्योरिटी का ऑप्शन। जैसा कि आप लोग हमारे फ़ोन में देख सकते हैं सिक्योरिटी का ऑप्शन, सिंपली सिक्योरिटी के ऑप्शन पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। तो चलिए क्लिक कर देते हैं। एंड गाइस, इस पर क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन जैसे ही करिएगा तो यहाँ पे आप लोगों को ब्लू कलर में दिख जाएगा ऐप लॉक का ऑप्शन। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ऐप लॉक का ऑप्शन आप लोगों के होम स्क्रीन पे दिख रहा होगा, मोबाइल स्क्रीन पे। तो ऐप लॉक के ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिए। गाइस, इसके बाद आपको अपना पासवर्ड यहाँ पे एंटर कर देना है। अगर आपने पासवर्ड कोई भी क्रिएट नहीं किया है, पहली बार आप जो है किसी भी एप्लीकेशन को हाइड कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप जो को जो है ऐप लॉक पर ही क्लिक करके आपको यहाँ यहीं से जो है नया पासवर्ड बना लेना है। अगर आप पासवर्ड बनाए हैं फिर भी अगर आप पासवर्ड एंटर कर रहे हैं तो नहीं ओपन हो रहा है, तो आपको दो तीन बार वही पासवर्ड एंटर करना है, ये ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा। जैसा कि हमारे भी फ़ोन में आप लोग देख सकते हैं ओपन नहीं हो रहा है, बट गाइस मैं दो तीन बार यही जो है पासवर्ड एंटर करता हूँ और फाइनली ये ओपन हो जाता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। एंड गाइस फाइनली ओपन होने के बाद यहाँ पे देखेंगे आपके फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन इंस्टॉल रहेंगे सब यहाँ पे जो है शो होना स्टार्ट हो जाएंगे। यहाँ पे कुछ एप्लीकेशन को आप लॉक भी कर सकते हैं, चाहे जितने एप्लीकेशन को लॉक करना चाहें तो लॉक भी कर सकते हैं। अगर आप उन एप्लीकेशन को आप हाइड करना चाहते हैं होम स्क्रीन से तो हाइड भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ हाइड कैसे करना है और लॉक भी कैसे करना है। ओके गाइस, तो यहाँ पर चलिए कोई एप्लीकेशन पर मैं क्लिक करता हूँ और वहाँ पर आप लोगों को बताता हूँ सब कुछ। यहाँ पे देख सकते हैं फाइल मैनेजर, मैं इसको लॉक भी करता हूँ और जो अपने होम स्क्रीन से हाइड भी कर सकता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं ऐप लॉक का ऑप्शन, मैं इस पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे हमको मिल जाता है हाइड फ्रॉम होम स्क्रीन का ऑप्शन। नीचे की तरफ आप लोग देखिएगा तो इस पर हम क्लिक कर देंगे और सेट एक्सेस कोड पर क्लिक कर देंगे। गाइस सेट एक्सेस कोड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक कोड जनरेट कर लेना है। गाइस इसी तरीके से आप लोग कोड जनरेट करेंगे तो कोड जनरेट नहीं होता, क्योंकि इसमें कुछ पॉलिसी होती है, आपको वही फॉलो करना पड़ता है। यहाँ आप देख सकते हैं हम कुछ भी लिख रहे हैं यहाँ पे रेड में दिखा रहा है, क्योंकि जो है मैं पॉलिसी फॉलो नहीं कर रहा हूँ। मैं आप लोगों को आगे बता रहा हूँ कैसे आप लोगों को यहाँ पर जो है एक्सेस कोड कैसे लिखना है।
तो यहाँ पे आपको जो हाइड फ्रॉम होम स्क्रीन पे क्लिक करना है, सेट एक्सेस कोड पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको हैज लिखना है, यानी हैज हैज लिखेंगे। इसके बाद छः अंकों का कोई भी कोड लिख सकते हैं। फिर इसके बाद लास्ट में आपको हैज लिख देना है। देख सकते हैं एक्सेप्ट कर लिया। इसके बाद आपको डन कर देना। अब इसके बाद मैं आप लोगों को बता रहा हूँ इन एक्सेस कोड का कहाँ पे काम आता है। तो फाइनली मैं आप लोगों को बताऊंगा होम स्क्रीन पे चल के। ओके गाइस, इसके बाद मैं यहाँ से डन कर देता हूँ और यहाँ से आप चाहें तो होम स्क्रीन से जो है इसको हाइड कर दिए। अगर रिसेंट टास्क भी हाइड करना चाहते हैं वो भी हाइड कर सकते हैं। नोटिफिकेशन हाइड करना चाहते हैं इस एप्लीकेशन की तो वो भी यहाँ पे हाइड आप कर सकते हो। तो इस तरीके से आपके फ़ोन में काफ़ी ज़्यादा फीचर मिलते हैं जिनका आप अच्छी तरीके से यूज कर सकते हैं। एंड गाइस, किसी भी एप्लीकेशन को अगर आपको लॉक करना है, किसी भी एप्लीकेशन को हाइड करना है तो सेम टू सेम यही स्टेप फॉलो होता है। यहाँ आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा एप्लीकेशन है। यहाँ पे मैं मैसेंजर पर क्लिक करता हूँ और ऐप लॉक सिर्फ इसे करना है तो ऐप लॉक पर क्लिक कर देंगे। अगर इसे जो होम स्क्रीन से हाइड नहीं करना है तो यहाँ से हम इसको ऑफ कर देंगे। देख सकते हैं मैं इसको ऑफ कर दे रहा हूँ। ये सिर्फ ऐप जो है लॉक रहेगा। ओके, ये जो होम स्क्रीन से हाइड नहीं रहेगा। तो इस तरीके से आपकी मर्ज़ी है किस एप्लीकेशन को आप हाइड करना चाहते हो, किस एप्लीकेशन को आप लॉक करना चाहते हो, अपने हिसाब से आप सेट कर सकते हो। गाइस, इसके बाद आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे इतने एप्लीकेशन को हमने लॉक किए हुए हैं और कितने एप्लीकेशन को हमने जो है हाइड किए हुए हैं। तो फाइनली गाइस, अब इसके बाद मैं चलूँगा अपने होम स्क्रीन पे और वहाँ पे आप लोगों को दिखाऊंगा जो है अपने जो है हाइड एप्लीकेशन को ओपन करके। सिंपली अपने फ़ोन में फ़ोन डायलर को ओपन करना जहाँ से आप फ़ोन लगाते हैं और कीपैड पर क्लिक करना और यहाँ पे आपको इंटर करना है seventy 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 five seventy. Okay guys, यहाँ पे जो जो भी आप एक्सेस कोड बनाए होंगे वही इंटर करना है। ओके गाइस, इसके बाद लास्ट में है जो और फर्स्ट में है जैसे ही लगाएंगे यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हिडन ऐप्स, आपके फ़ोन में जितने भी हिडन ऐप्स रहते हैं यहाँ पे ओपन हो जाते हैं। अब इनमें से किसी भी एप्लीकेशन को आप ओपन कर सकते हैं और जो भी लोग रहे रहेंगे वो इंटर करके इसको ओपन कर लीजिएगा। तो फाइनली गाइस, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। तो गाइस मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।